मतलब ये चीज़ें आप ध्यान में रखना अगर आप दिल्ली से गाड़ी खरीद रहे हो। मेरा ये प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है और हमें एक ये लालच आ जाता है कि यार ये वाली गाड़ी इतने सस्ते में मिल रही है, तो बहुत सोच समझ के बहुत चेक करके गाड़ी लेना, क्योंकि वहाँ पे ना बहुत ज़्यादा फ्रॉड भी होते हैं। तो मुझे अभी ऐसा ही लग रहा है कि भाई यार मैंने शायद ये गाड़ी ख़रीद के ना दिल्ली से भूल सी कर दी। So good morning guys, welcome back to channel and hope करते हैं सभी बढ़िया होंगे। सो हाय, आज कई दिन में वीडियो मिल रही है एंड होप करता हूँ आप सब लोग बढ़िया होंगे, मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। तो आज का जो हम वीडियो बनाने वाले हैं भाई, आज का वीडियो हो सकता है कुछ लोगों को बहुत ख़राब लगे, स्पेशली जो दिल्ली में डीलर्स हैं या फिर दिल्ली से में जिनके पास Diesel Cars हैं या फिर पेट्रोल Cars हैं और वो सेल करना चाह रहे हैं, क्योंकि उनकी जो है पंद्रह साल या जो दस साल वाली जो रेगुलेशन है वो पूरी हो जाती है। तो हो सकता है कुछ लोगों को ख़राब लगे, लेकिन अगर आप दिल्ली से कार ख़रीद रहे हो तो भूल कर भी मतलब कार आप जो है ख़रीदना मत, और ख़रीद रहे हो तो कुछ चीज़ों का आपको जो है स्पेशली ध्यान रखना है। आज की वीडियो में वही आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि मैंने अपनी खुद ये सफारी उधर से ख़रीदी है, Delhi-NCR का नंबर है, और हमें लगता है कि Delhi-NCR मतलब दिल्ली, गुड़गांव, फरीदाबाद, सोनीपत, गाज़ियाबाद, नोएडा, ये Delhi-NCR का रीजन हो गया। लेकिन ऐसा नहीं है, Delhi-NCR की जो बाउंड्रीज़ हैं अभी काफ़ी बढ़ा दी गई हैं, बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट उसमें ऐड हो चुके हैं, हरियाणा के बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट ऐड हो चुके हैं, उत्तर प्रदेश के बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट ऐड हुए हैं उसमें। मेन उत्तर प्रदेश और हरियाणा ही है, राजस्थान का भी एक दो, दो डिस्ट्रिक्ट हैं उसमें। तो वो मैं पूरा आपको ऊपर मैप दिखा दूंगा, आप चेक कर सकते हो कहाँ कहाँ तक अभी Delhi-NCR का रीजन है। तो हमें पहले तो यही लगता था कि भाई बस इतने एरिया में हम अगर गाड़ी लेके जाएंगे तो हमारा चालान होगा, इससे बाहर तो हम कहीं भी घुमाएं। लेकिन ये जितनी बाउंड्रीज है इसके अंदर आप गाड़ी नहीं लेके जा सकते, स्पेशली Diesel Gadi जो दस साल पुरानी है आपकी, कि आपकी चाहे वो Delhi-NCR की है या फिर दूसरे किसी भी स्टेट की है, आप इस रीजन में लेके नहीं जा सकते, चाहे आप किसी और स्टेट में भी उस गाड़ी को ओन करते हो। तो एक तो ये इन्फॉर्मेशन मुझे इस वीडियो में देनी थी, क्योंकि बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता है और बेआई में हमारा चालान कटता है, और चालान भी सस्ता नहीं है, दस हज़ार से लेकर बीस हज़ार तक का आप मान के चलो इतना चालान वो काटते हैं। वो डिपेंड करता है स्टेट वालों के ऊपर, उस पुलिस के ऊपर वहाँ पे जो कि भाई कितना उन्हें काटना है, लेकिन मिनिमम दस हज़ार है, तो ये आप मान के चलो। एक तो दूसरी चीज़ है क्या क्या परेशानी आती है जब हम दिल्ली से कार ख़रीदते हैं, तो वो आज डिस्कस करूँगा। और अगर ख़रीद भी रहे हो आप तो भाई दिल्ली से अगर कार ख़रीद रहे हो तो क्या क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, वो चीज़ें भी आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं, चलो सबसे पहले आज का ये अपना वीडियो। तो आज ये सब चीज़ें मैं क्यों बता रहा हूँ आपको, मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मैंने ये जब गाड़ी ख़रीदी थी तो मुझे उस टाइम ये लगा था कि मैंने फरीदाबाद का ही नंबर रहने दिया था इसका, और मैंने इसको रजिस्टर्ड नहीं कराया था, बट हाँ ट्रांसफ़र अपने नाम पे करा ली थी उधर। तो वहाँ पे मेरा एड्रेस था, तो उस एड्रेस के ऊपर मैंने जो है ये गाड़ी अपनी ट्रांसफ़र करा ली थी। लेकिन उसके बाद में जो है जब जैसे ही इसको दस साल होने वाले थे, मतलब एक महीना बचा था, तो मेरे पास एक मैसेज आता है जो वाहन के थ्रू आता है, जो मतलब आरटीओ के थ्रू, तो उसमें आया था साफ साफ लिखा हुआ भाई आपकी गाड़ी इस तारीख के बाद डी रजिस्टर्ड हो जाएगी, मतलब 19 दिसंबर 2023 के बाद आपकी गाड़ी जो है डी रजिस्टर्ड हो जाएगी। तो उस टाइम पे मतलब अगर आप ऐसे चला रहे हो, उधर के ही नंबर रख के आप सोच रहे हो कि भाई हम दूसरे स्टेट में चला लेंगे, चलती रहने देंगे उधर के नंबर पे ही, तो वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। अगर डीजल कार है, स्पेशली पेट्रोल कार है, तो वो भी पंद्रह साल के बाद डी रजिस्टर्ड हो जाएगी। तो वो भी आपको जो है या तो दूसरे उसमें अगर कहीं पे पासिंग होती है तो वहाँ पे पासिंग करानी पड़ेगी, वरना भाई स्क्रैप में देनी पड़ेगी। खैर मुझे लग रहा था छः साल इसके बचे हुए थे और एक साल लगभग एक सवा साल पहले मैंने ये गाड़ी खरीदी थी, डेढ़ साल हो गया इसको मेरे पास। तो मुझे ये लग रहा था कि भाई यहीं के नंबर पे चलने देता हूँ, एड्रेस इधर का है अपना, तो कोई टेंशन नहीं रहेगी मुझे और आराम से मतलब चलाते रहेंगे। बट जब ये डी रजिस्टर्ड वाला मैंने मैसेज देखा तो फिर मुझे लगा कि नहीं यार अब इसको रजिस्टर कराना पड़ेगा दूसरे स्टेट में, बिकॉज़ अगर डी रजिस्टर्ड हुई और जैसे मैं थोड़ा ट्रिप पे भी जाता हूँ, घूमने के लिए जाता हूँ इधर उधर, तो मुझे लगा कि कहीं पे परेशानी हो ही जाएगी, क्योंकि ऑनलाइन जो भी चेक करेगा उनको दिखेगा डी रजिस्टर्ड लिखा हुआ, आप ऐप पे भी चेक करोगे तो वो दिखेगा। तो फिर मैंने इनिशियली इसकी जो है वन मंथ के अंदर अंदर एनओसी निकलवाई वहाँ से, और अभी इसका पूरा प्रोसेस कर रहा हूँ, इसको रजिस्टर्ड करा रहा हूँ, री री रजिस्ट्रेशन मतलब दूसरे स्टेट में। तो उसका मैं एक प्रॉपर कंप्लीट वीडियो बना के डालूंगा, कैसे कैसे कराना है, क्या उसमें दिक्कतें आती हैं, क्या नहीं आती हैं, तो वो चीज़ें आपको ना ध्यान में रखनी है। तो उसका कंप्लीट वीडियो जैसे ये रजिस्टर्ड होती है इधर, तो उसके बाद में एक कंप्लीट वीडियो आपको दूंगा, उसमें पूरी जानकारी आपको मिलेगी कि भाई क्या क्या दिक्कतें आपके सामने आ सकती हैं। अब प्रॉब्लम्स क्या आती हैं जब हम वहाँ से ख़रीद लेते हैं, तो सबसे पहले देखो वहाँ पे गाड़ी मिलती है सस्ती, और हमें एक ये लालच आ जाता है कि यार ये वाली गाड़ी इतने सस्ते में मिल रही है, और हम गाड़ी ले आते हैं। अगर दस साल पुरानी हुई तो पहले तो उस बाउंड्री से निकालना बाहर बड़ा मुश्किल है। अगर ये जो बाउंड्रीज़ हैं, जितने ये डिस्ट्रिक्ट है हरियाणा और यूपी के और राजस्थान के, इनसे बाहर आप चला सकते हो। इनके अंदर अगर आप चलाते हुए पकड़े गए तो तकड़ा फाइन है, तो वहाँ से बाहर निकालना बड़ा मुश्किल काम है। दूसरा एनओसी निकलवाना, तो खैर डीलर वगैरह उधर के जो जिनसे भी आप गाड़ी खरीद रहे हो तो एनओसी का तो प्रोवाइड हो जाती है या वो निकलवा देते हैं उधर से। उसके बाद जो एक सबसे बड़ी दिक्कत आती है वो होती है गाड़ी की इनवॉइस। अगर 10 साल पुरानी गाड़ी है और उसकी इनवॉइस आपके पास नहीं है, सबसे बड़ा पंगा वो होता है जब आप अगले किसी स्टेट में उसे रजिस्टर कराओगे तो उनको चाहिए टैक्स के लिए इनवॉइस, वहाँ का टैक्स काटने के लिए, तो वो ज़रूर आपको रखनी है अगर आप ख़रीद रहे हो तो। तो टैक्स इनवॉइस अगर आपके पास है, गाड़ी की जो परचेजिंग इनवॉइस है वो आपके पास है, तो फिर आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, फिर आप गाड़ी आराम से लेके आ सकते हो। तो वो ज़रूर आपको रखना है। बाकी ट्रांसफ़र का तो लफड़ा रहता ही है भाई, नए स्टेट में ट्रांसफ़र कराओगे ऑब्वियसली आपका उसमें खर्चा भी आएगा, उधर का टैक्स पे करोगे। उधर से आप अगर Diesel Gadi है तो उधर से उसका टैक्स आप रिफ़ंड करा सकते हो जो बचे हुए साल है। तो वो अभी प्रोसेस में मैं डालूँगा, पहले इधर रजिस्टर होने देते हैं इस गाड़ी को। तो ये तो कुछ दिक्कतें हैं जो दिक्कतें आपके सामने आने वाली हैं अगर आप दिल्ली की तरफ से गाड़ी खरीदते हो तो, दिल्ली या NCR से। तो सबसे बड़ी तो दिक्कत यही है कि भाई 10 साल पुरानी गाड़ी हम किसी भी स्टेट की इस रीजन में नहीं लेके जा सकते। और अगर आप भूल से जा भी रहे हो तो भाई ये चीज़ का ध्यान रखना कि उधर ना हैवी फ़ाइन आपको लग सकता है। बाकी अगर आप दिल्ली में जाके डीलर से गाड़ी खरीद रहे हो, स्पेशली दिल्ली के जो डीलर्स हैं, और वहाँ पे बहुत हैं, मतलब एक जगह नहीं है, आप कोई से भी एरिया में जाओगे हर जगह आपको गाड़ी के डीलर्स मिल जाएंगे जो सेकेंड हैंड गाड़ी बेचते हैं। तो बहुत सोच समझ के, बहुत चेक करके गाड़ी लेना, क्योंकि वहाँ पे ना बहुत ज़्यादा फ्रॉड भी होते हैं और मतलब आपको दिखाएंगे कुछ और गाड़ी जो है कई बार मिलेगी कुछ। मैंने 2-3 गाड़ियों की टेस्ट ड्राइव ले रखी है, जब इस गाड़ी को ख़रीदने गया था दुखी हो गया था, और दुखी होने के बाद में फाइनली मैंने ये सोच लिया था कि अभी मैं गाड़ी नहीं लूँगा, दिल्ली में से तो नहीं लूँगा। पर ये फाइनली मुझे जो है फरीदाबाद की गाड़ी है ये, और मेरठ में जाके मुझे ये मिली थी, तो मेरठ में जाके देखी थी ये गाड़ी। तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना, उधर की तरफ ना आपको दिखता कुछ है, बाहर से चमक धमक पे मत जाना गाड़ी की, गाड़ी को चेक करना अच्छे से चला के। तो वो तो खैर, या फिर किसी मैकेनिक वगैरह को अपने साथ लेके जाना, तो ये सबसे बड़ा ध्यान रखना है आपको, वरना वहाँ आपको चुटकी में ना जो है पता भी नहीं चलता है और आपको लगता है सस्ते में मिल रही है बहुत, और कुछ का कुछ मिल जाता है, फिर उसके बाद में आपको पछताना ना पड़े। तो इसलिए मैंने ये आपको बताया कि भाई सोच समझ के लेना, हर आदमी फ्रॉड नहीं होता, लेकिन ज़्यादा मैक्सिमम जो है, मैक्सिमम डीलर्स, उसमें आपको ये प्रॉब्लम्स मिलेगी उधर दिल्ली के अंदर। बाकी जी अपनी इस गाड़ी को होने देते हैं अभी रजिस्टर्ड पहले, अब इसका जो ये नंबर वगैरह सब चेंज हो जाएगा और देखो कितना टाइम लगेगा। मैंने वैसे फ़ाइल वगैरह लगवा दी है, पूरा जो भी डॉक्यूमेंट्स थे वो लगवा दिए हैं। इनवॉइस की मुझे बहुत दिक्कत आई थी और फाइनली मैंने इनवॉइस निकलवाई बड़ी मुश्किल से, क्योंकि मेरे पास इनवॉइस नहीं थी और जो फर्स्ट ओनर थे उन्होंने भी इनवॉइस इसकी कहीं खो दी थी। तो वो सारा कुछ मैं जो डिटेल वीडियो होगी, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं, उसमें सारा कुछ आपको जो है एक ब्रीफ कर दूंगा। तो मुझे अभी ऐसा ही लग रहा है कि भाई यार मैंने शायद ये गाड़ी ख़रीद के ना दिल्ली से भूल सी कर दी, क्योंकि ऑलरेडी मैंने इसको बहुत मेंटेन किया है और उसके बाद में अब ये डी रजिस्टर्ड का जैसे मेरे पास मैसेज आया तो मुझे लगा कि नहीं यार अब तो रजिस्ट्रेशन भी इसका इधर कराना पड़ेगा, तो उसका ख़र्चा रहा अलग। खैर चलो देखते हैं, बट मतलब ये चीज़ें आप ध्यान में रखना अगर आप दिल्ली से गाड़ी खरीद रहे हो। मेरा ये प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है तो मैंने आपको बताया, आपके साथ शेयर किया। एंड हो सकता है आप भी ऐसा सोच रहे हो कि भाई उधर से गाड़ी लेकर आएंगे सस्ते में और फिर अपने स्टेट में चलाते रहेंगे, उधर नहीं लेके जाएंगे। तो जैसे ही दस साल होंगे तो आपको मैसेज आ जाएगा या फिर आपकी गाड़ी डी रजिस्टर्ड हो जाएगी उधर की तरफ। तो ये चीज़ों का आप ध्यान रखना एंड ये वाली भूल मत करना कि भाई दूसरे स्टेट में हम गाड़ी चलाते रहेंगे आराम से। तो होप करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट करके बताना, सब्सक्राइब करना चैनल को अगर अभी तक आपने नहीं किया है। और अगर आप भी प्लान कर रहे हो Delhi-NCR से गाड़ी खरीदने का सस्ते में, तो भाई ये चीज़ें आप ध्यान में रखना अपने। बाकी उसके बाद अगर ये चीज़ें आप कंप्लीट कर रहे हो और आप फुलफिल है आपकी चीज़ें, तो फिर कोई टेंशन नहीं है। आप इस दूसरे स्टेट में रजिस्टर रजिस्ट्रेशन करा रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है फिर तो। उसके बाद बस हाँ, आपको जो ये रीजन है उसके अंदर नहीं घुस सकते हो दस साल पुरानी गाड़ी लेके, वो कोई से भी स्टेट की हो चाहे।